दोस्तों इमेजिन कीजिए कैसा हो कि अगर हम पूरे ग्लोब पे इलेक्ट्रिसिटी दे सकें solar के through, which would be totally free electricity 24/7। जब सूरज नहीं निकल रहा हो उस समय पे भी हम solar के थ्रू अगर इलेक्ट्रिसिटी दे सकें, एंड ध्यान रखिएगा बिना बैटरी का यूज करे, तो ये कैसा हो। आज हम जानेंगे इस video में कि ये तरीका हम कैसे अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों हमारी धरती पे जो सन से इलेक्ट्रिकल एनर्जी आती है वो आती है टोटल 17,300 टेरावाट, और हमारे वर्ल्ड का एक पीक टाइम पे पीक कंजम्पशन जो अभी तक गया है that is just 19 terawatts. तो मतलब सन से जो हमें एनर्जी मिलती है वो 10,000 गुना ज्यादा मिलती है। तो इतनी सारी एनर्जी को यूज करने के लिए हमें पूरे प्लैनेट पे नहीं, अगर हम केवल 1% ऑफ द ऑस्ट्रेलिया के ऊपर भी अगर हम सोलर पैनल लगा दें तो हम अपने पूरे वर्ल्ड की इलेक्ट्रिसिटी डिमांड को पूरा कर सकते हैं। तो दोस्तों solar energy के साथ में जो सबसे बड़ा इशू हम फेस करते हैं वो है ये कि solar energy दिन में और आफ्टरनून में तो अवेलेबल है, बट रात के समय में जब इलेक्ट्रिकल डिमांड सबसे ज्यादा पीक पे होती है उसी समय पे solar energy अवेलेबल नहीं होती। मगर अब हम उस solar energy को कैसे हार्नेस कर सकते हैं रात के समय में भी। तो दोस्तों इस कॉन्सेप्ट को समझने के लिए हमारे को ये समझना पड़ेगा कि हमारे अर्थ में चलते हैं डिफरेंट टाइम जोन्स। तो अगर India में इस समय रात है तो यूएसए के अंदर सवेरा होने वाला है। तो अगर हम India के लिए एनर्जी हार्नेस कर पाए from the USA using a solar farm in the USA, तो अगर हम इसी तरीके के solar farm different time zone locations में different places in the planet बना दें तो हम वो solar energy का कॉन्टिन्यूस यूज कर सकते हैं। अब इसके अंदर हमें क्या करना होगा, हमें एक वर्ल्ड वाइड वेब बनाना होगा वायर्स का, जिसके थ्रू हम energy from one side of the earth to other side of the earth ला सकें और उसको हम हार्नेस कर सकें। तो ये जो हमारा आइडिया है ये कहीं ना कहीं रिलेट करता है हमारे प्राइम मिनिस्टर narendra modi जी के विचार से, जिसमें वो बोलते हैं one sun one world one grid. तो अब हम इस आइडिया पे प्रैक्टिकली बात करते हैं कि हमारे को ये वाला आइडिया एग्जीक्यूट करने में क्या-क्या चैलेंजेस आएंगे, इसका खर्चा कितना आएगा और हमारे को कितने solar panels की रिक्वायरमेंट होगी। सो दोस्तों अब मैं आपको कुछ फैक्ट्स एंड फिगर देना चाहता हूं। सबसे पहली चीज, solar energy जनरेशन में ये वर्ल्ड वाइड सोलर वेब बनाने के लिए हमारे को चाहिए, सबसे पहली चीज क्या चाहिए, solar panels. तो अब अगर मैं solar panels की बात करूं तो हमारा पीक डिमांड पूरे ग्लोब का गया है अभी तक का, वो गया है 19 टेरावाट। अब ये 19 टेरावाट इलेक्ट्रिसिटी जो हमें चाहिए तो इसके लिए हमारे को लगेंगे 123 बिलियन solar panels. हर एक सोलर पैनल की एफिशिएंसी जो हम काउंट करते हैं वो हम 100% काउंट नहीं करते, हम उसे काउंट करते हैं 20% एफिशिएंट हर सोलर पैनल होता है।
अब हम आ जाते हैं रियलिटी पे कि 130 बिलियन पैनल्स तो हमें चाहिए, बट अभी हम करंट कितने पैनल्स प्रोड्यूस कर पा रहे हैं। तो अभी as per the report of 2020 हम प्रोड्यूस कर पा रहे हैं 1,78,000 मेगावाट ऑफ solar panels, जो कि टोटल होते हैं 285 मिलियन पैनल्स। हमें चाहिए 130 बिलियन पैनल्स और हम अभी जो प्रोड्यूस कर रहे हैं वो हम कर रहे हैं 285 मिलियन पैनल्स। ये स्टैट्स हैं 2020 के। तो अगर कंसिडरिंग अभी हम, हम अभी हमारा चल रहा है 2022, तो जो हमारा ग्रोथ भी हुआ होगा वो भी वन लाख सेवेंटी एट थाउजेंड से 2 लाख तक पहुंचा होगा solar panels प्रोडक्शन में, तो वो भी पूरा नहीं है। तो अब हम अगर बात करते हैं तो ये 285 मिलियन पैनल्स जो हम बना रहे हैं ये केवल है 0.23% of what we actually need to make that entire world wide web of solar panels. तो इस कैलकुलेशन के हिसाब से हम कुछ तो अभी 430 साल में वो सारे सोलर पैनल बना लेंगे जो हमारे इस आइडिया के लिए हमें चाहिए। सो, दोस्तों उन 430 सालों को और छोटा करने के लिए Lumencity is also producing the solar panels. This is a 75 watt monocrystalline half cut cell solar panel which is being manufactured by Lumencity. So दोस्तों solar panels के बाद में जो दूसरी चीज आती है वो आती है वायरिंग एंड केबलिंग के। उस नेटवर्क को अब जब हमें बनाना है तो वायर एक ग्रिड से दूसरी ग्रिड तक लानी होगी। तो अब हम बात करते हैं वायर्स के बारे में। सो, दोस्तों हमने जो नेटवर्क मैप बनाया एंड हमारी टीम ने जो रिसर्च करी उसके हिसाब से हमने अपनी पावर ग्रिड्स बनाई India के अंदर जैसलमेर में और ऑस्ट्रेलिया के अंदर, एंड हमने जो तीसरे ग्रिड का कैलकुलेशन करा वो हमने करा सहारा डेजर्ट में। तो अब अगर हम इन तीनों ग्रिड्स को वर्ल्ड वाइड नेटवर्क से जोड़ते हैं तो अप्रोक्सीमेट हमारी जो वायर्स लग रही हैं वो लग रही हैं बस 46,000 किलोमीटर्स ऑफ केबलिंग, बस केवल 46,000। तो दोस्तों ये जो वायर नेटवर्क बनेगा हमारा ये एसी नेटवर्क नहीं बनेगा। एसी मतलब अल्टरनेट करंट, ये बनेगा डीसी नेटवर्क। अब आप बोलोगे कि यार हमारे घर में तो बिजली एसी से आती है तो हम डीसी क्यों बना रहे हैं? दोस्तों जब हम बात करते हैं थाउजेंड्स ऑफ किलोमीटर, कुछ 100 किलोमीटर तक के लिए एसी नेटवर्क परफेक्टली फाइन है, आप कर सकते हैं और ये काम होता भी है। बट जब हम बात कर रहे हैं 46,000 किलोमीटर्स की तो एसी करंट नहीं काम करेगा। इस एंड से आप भेजोगे तो कुछ वहां पे कुछ भी नहीं मिलेगा। तो हमारे को यहाँ पे चाहिए high voltage DC current, HVDC cabling जिसे हम कहते हैं। तो दोस्तों हमारे को एचवीडीसी केबलिंग समझने के लिए सबसे पहले समझना पड़ेगा वॉटेज कैसे निकलता है। तो वॉटेज निकालने के लिए वोल्टेज इनटू करंट, बट अगर हमारी वायर्स में करंट ज्यादा फ्लो करेगा जिससे कि इंक्रीज होगी रेजिस्टेंस और उससे इंक्रीज होगी हीट एंड जिससे रिजल्ट होगा लॉस इन इलेक्ट्रिसिटी। तो हम क्या करते हैं एचवीडीसी में हम वोल्टेज बहुत ज़्यादा हाई कर देते हैं जिससे हमारा करंट हम लो कैपेसिटी में भी लेकर जा सकते हैं और जिससे हमारे इलेक्ट्रिकल लॉसेस बहुत कम हो जाते हैं। सो, दोस्तों आप ये तो समझ गए हो कि हमें डीसी लाइंस का यूज करना है, एसी का यूज नहीं करना है। एंड अब इस डीसी लाइन का एक प्रैक्टिकल एग्जांपल मैं आपको बताता हूं जो हुआ था 2009 में एक चाइनीज कंपनी ने क्रिएट करा था एचवीडीसी ट्रांसमिशन लाइन, जिसमें उन्होंने ट्रैवल कराए थे 1100 kilo volt and the distance was 3300 kilometres, जिसमें कि पावर कैपेसिटी थी 12 गीगावाट की। सो, अब अगर हम इस चाइनीज एचवीडीसी लाइन को एक प्रैक्टिकल एग्जांपल के तौर पे लें और हम इससे अपने पूरे वर्ल्ड वाइड नेटवर्क की कॉस्टिंग निकालें तो वो कुछ इस तरीके से आएगी। सबसे पहले तो हमारे को चूज करना होगा कि हम इस वायर के लिए मटेरियल कौन सा यूज करेंगे, क्योंकि 46,000 किलोमीटर्स की केबलिंग में अर्थ के सारे माइनिंग ओर्स भी खत्म हो सकते हैं। So in comparison to gold, silver, aluminium and copper हमारे को दो बेस्ट ऑप्शंस मिलते हैं। पहला है कॉपर और दूसरा है एल्यूमिनियम। अब अब अगर हम बात करते हैं कॉपर एंड एल्यूमिनियम की, कॉपर रिलेटिवली एल्यूमिनियम के बहुत कम है अर्थ के ओर्स में, तो हमें यूज करना पड़ेगा इस चीज के लिए एल्यूमिनियम। सो, अब अगर हम प्राइस कंपैरिजन करते हैं चाइनीज एचवीडीसी केबलिंग जो कि हुई थी 3300 किलोमीटर्स की, उसमें अप्रॉक्सीमेट जो कॉस्टिंग आई थी खाली वायर की विच वाज 2 बिलियन और 200 करोड़ यूएस डॉलर्स। अब आप इसको आईएनआर में कैलकुलेट करना चाहते हो तो 200 मल्टीप्लाइड बाय 81 उतने crore Indian rupees, which would be approximately 16,200 crore रुपए की वायर की कॉस्ट। तो अब अगर हम इसी नेटवर्क को एक्सपैंड कर देते हैं टू 46,000 किलोमीटर्स तो हमारी कॉस्टिंग कुछ ना कुछ बैठेगी 31 बिलियन की, केवल 31 बिलियन, कोई टेंशन नहीं है। सो, 31 बिलियन का मतलब हो गया 3100 करोड़ यूएस डॉलर्स। मगर दोस्तों इतना सारा पैसा खर्च करने के बाद भी अगर मैं यहां से उस वायर में इलेक्ट्रिसिटी भेजूंगा तो दूसरे एंड पे कुछ भी नहीं मिलेगा, इतनी भी इलेक्ट्रिसिटी नहीं मिलेगी कि आपका फोन भी चार्ज हो सके। ऐसा क्यों? क्योंकि जो वायर का सरफेस एरिया है वो बहुत कम है। तो R is equals to rho L upon A, this is the formula, आप इसे चेक कर सकते हो। तो इस कैलकुलेशन के हिसाब से हमें वायर को बढ़ाना पड़ेगा और बड़ा करना पड़ेगा, विच वुड बी लाइक हमारे को कितना बड़ा करना होगा, हमें उसको करना होगा 10 टाइम्स बड़ा, जिससे कि वो इलेक्ट्रिसिटी डिमांड एक जगह से दूसरी जगह पे विदाउट लॉसेस जा सके। अब अब छोटी सी कैलकुलेशन है, 10 टाइम्स बड़ा करने में कोई ज्यादा बड़ा खर्चा थोड़ी है, बहुत कम खर्चा आएगा। मैं भी आपको बताता हूं। तो 10 टाइम्स बड़ा करने में जो हमारा खर्चा आएगा वो आएगा बस 306 बिलियन यूएस डॉलर्स, जो कि होता है 30,600 करोड़ यूएस डॉलर्स। मेरे कैलकुलेटर की डिजिट्स खत्म हो गई है, इसे मल्टीप्लाई कर लीजिएगा 81 से तो आपके पास आ जाएगा आईएनआर में कैलकुलेशन, विच इज 30,600 करोड़ यूएस डॉलर्स, जस्ट इतना ही। मगर दोस्तों इतना भी काफी नहीं है, 1100 किलो वोल्ट की जो लाइन थी अब हमें उसे कन्वर्ट करना पड़ेगा 1100 मेगा वोल्ट के अंदर, तभी वो इलेक्ट्रिकल ट्रांसमिशन हमारा सक्सेसफुल होगा। मगर पूरे प्लेनेट में अभी तक ऐसी कोई चीज नहीं है जिससे कि हम केवी को इतने ज्यादा एमवी में कन्वर्ट कर सकें। सो दोस्तों, हमारी इस घंटों की रिसर्च का क्या फायदा हुआ? हमने इतने सारे घंटे लगाए और इनफैक्ट इसमें हमारी एक महीने से ऊपर की रिसर्च थी, बट इसका फायदा क्या निकला? इसका फायदा ये निकला कि अभी हम ये पता लगा सकते हैं कि हमारा वर्ल्ड ग्लोबल सिस्टम अभी रेडी नहीं है इस तरीके के इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए, क्योंकि अभी ना तो हम उस कैपेसिटी में solar पैनल प्रोड्यूस कर पा रहे हैं, ना अभी हम उस इंफ्रास्ट्रक्चर को बनाने के लिए, केबलिंग इंफ्रास्ट्रक्चर को बनाने के लिए रेडी हैं। और केबलिंग इंफ्रास्ट्रक्चर केवल एक देश पे डिपेंड नहीं करेगा, ये पूरे प्लैनेट पे डिपेंड करेगा। तो सारी कंट्रीज को मेजरली इसके लिए फैसला लेना होगा। और इसमें जियोपॉलिटिकल सिचुएशन और जो गवर्नमेंट पार्टीज हैं, रूलिंग पार्टीज हैं किसी भी कंट्री में, उनका बहुत बड़ा इन्फ्लुएंस रहने वाला है। एंड दोस्तों, इसके साथ साथ कि जब हम पूरे वर्ल्ड की एनर्जी सिस्टम्स को एक जगह पे कंसंट्रेटेड रखेंगे या फिर कर देंगे, तो वो एक बहुत बड़ा पॉइंट बन जाएगा टुवर्ड्स टेररिस्ट अटैक्स और something, because those people would know that this is the concentrated space, यहाँ पे हमें कुछ करना है, and the entire world would get into a blackout. Entire world नहीं तो ऑफकोर्स एक major region would get into the blackout. So this is also a point which we should consider before planning towards. मगर दोस्तों, इसके साथ साथ एक और टेक्नोलॉजी है जो कि डेवलप हो रही है। उसके अंदर बेसिकली क्या हो रहा है, उसके अंदर ये हो रहा है कि सैटेलाइट्स के थ्रू हम क्लाउड से भी ऊपर स्पेस में solar panels का एक एरे बना रहे हैं जिसपे डायरेक्ट सनलाइट पड़ेगी, ना कोई क्लाउड का असर होने वाला है उस पर, ना किसी एनवायरमेंटल फैक्टर का असर होने वाला है, ना ही दिन और रात का असर होने वाला है। वो कॉन्टिन्यूसली अपनी एनर्जी वो solar panels रिसीव करेंगे एंड then radiation के थ्रू, थ्रू माइक्रोवेव सिस्टम वो इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स भेजे जाएंगे वापस अर्थ, जहां यहाँ पे रिसेप्टर्स लगे हुए होंगे, वो उन इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स को रिसीव करेंगे। ऐसा ही एक एक्सपेरिमेंट चल रहा है एयरबस के यूएसए सेंटर में, जहां पे उन्होंने सक्सेसफुली इस चीज को टेस्ट करा है ऑन the land. अभी लैंड पे ही टेस्ट करा है, अभी ऐसा कुछ नहीं हुआ है। तो अगर एक इस तरीके का सिस्टम डेवलप हो जाता है तो वो भी एक बहुत बड़ा माइलस्टोन होगा टुवर्ड्स अ ग्रीन एनर्जी। सो दोस्तों, I hope आपको आज की इंफॉर्मेटिव वीडियो बहुत पसंद आई होगी। हमें ये वीडियोस बनाने में आता है बहुत मजा, अगर आपको इनको देखने में भी उतना ही मजा आता है तो do not forget to subscribe our channel and share our videos. And मैं आपसे मिलता हूं अगली वीडियो में। Keep shining, keep smiling, Lumencity.